बीस रुपे पाऊ और ये लालाल जोते करोंदे दसके सो करोंदे तो एवरीवन आज जो हम मार्किट एक्स्प्लोर कर रहे हैं वो है सबजी मंडी घंटागर जो की कमला नगर और कोलापूर रोड के पास है यहां फिलाल करोंदे की वज़े से काफी सारी शौप्स बंद है यहां आपको पूजा पार्ट के रिकार्डिंग कोई भी समान इजिली मिल जाएगा यहां डिस्पोजिबल आइटम्स जैसे की प्लेट्स, ग्लासेज, नैपकीन्स, पून्स, आदी की काफी सारी शौप्स है चूँकि यह मार्केट पुरानी दिली में है इसलिए यहां पर अधिकतर समान कमरेट पे मिल जाता है लोग यहां से छोटी मोटी फंक्शन्स के लिए समान ले जाती है क्योंकि उन्हें काफी बचत हो जाती है कुछ तो अपनी खानी पीनी की दुकानों के लिए ले जाते है जैसे धाई, चौवमिन, फल, सबजियां, आदी आप इस बात से ही अंदाजा लगा सकते है यहां यह चौवमिन का छोटा सा पैकेट जो की बहार 20 रुपे का मिलता है यहां यह 10 रुपे में मिलता है यहां यह चाप के रेट सुनिए 20 रुपे पाऊ दूसरी बड़ी मार्केट्स में यह चाप आपको 40 रुपे पाऊ मिलेगी साथ ही आपको यहां से चौमीन मसाला, सबजियों के मसाले, अलग-अलग तेरे की सौस, कैचप, चटनिया, वाथ ही किफायती रेट में मिलेंगे सुनिए ये रेट चिली सौस के रेट, ये कितने की है, साथ रुपए के यहां का जो पनीर है, बिना मिलावट का होता है, जो की सौफ्ट होता है, और किफायती भी होता है यहां इसका रेट है साथ रुपए पाओ यहां पे जो ये शौप दिखाए जे रही है, सेठी जर्नल स्टोर यहां पे आपको स्कूल की ड्रेसिस और स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए स्कूल के लिए वाटर बोटल, लंच बॉक्स और भी काफी सारे चीज़े काफी किफायती रेट पे मिल जाएगी जैसे आज कल काफी सारी शौप यहां पर बंद है, जब यह दुकाने खुल जाएगी तो मैं आपको और भी ज़्यादा एक्स्प्लोर करकर दिखाऊंगी इसी तरह मेरे वीडियो देखने के लिए प्लीज आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए है तो इस शौप पर आपको हर तरीके का आटा मिल जाएगा तो कि आपको हर जगे नहीं मिलता जैसे कि ये मूंग डाल आटा, पंजीरी का आटा, चावल का आटा, आदी और ये क्या मूंग डाल आटा, ये क्या पहुआ है? ये भी 40 रुपे पाओ था और अंदर देखिए इस चक्के पर और कितने तरीके के आटे थे, इस सीजन में बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि आम का अचार डालते हैं, लेकिन उसके लिए चाहिए आमबी, जो कि यहाँ पर बहुत अच्छी मिलती है, यहाँ पर अलग-अलग वराइटे की आपको अचार मिल जाएंगे, जो कि खाने में काफी स्वादिस्ट होते हैं, आमबी क्या भाव है, आमबी और कटाई, पांच रुपे किलो, यह आमबी आपको यहाँ पर काट कर भी मिल जाती है, कटाई की जो कीमत है, वो है एक किलो पे पांच रुपे, यहाँ पर आप देखिएगा, य आपको यहाँ पर आमबी साफ करके काट कर और आप यहाँ से आमबी का अचार भी डलवा सकते हैं, आपको यहाँ से इंग्रिश वेजिटेबल्स भी मिल जाएगी, जैसे यह मश्रूम, और नीमू के बाव है, यहाँ पर एक पट्री शोप है, जहाँ पर आपको खटल के ब आज बन थी, और यहाँ पर सब्जीयों की धेर सारी दुकाने हैं, और यह फ्रेश फ्रेश हरी हरी तोरी, जिसकी कीमत थी 40 रुपे प्रती किलो, यानि की 10 रुपे पाव, सब्जीयों के अलावा, यहाँ पर आपको और भी दुकाने मिलेगी, जैसे यह गिफ्ट शॉप, कोस्मेटिक की दुकान, बर्डे की रिगार्डिंग आइटम जैसे की बर्डे कैप्स, टेपर प्लेट्स, प्रेशन का सामान, आदी, यहाँ यह दुर्गा स्टोर हैं, जहाँ पर किसी भी धार में काम के लिए आपको सामान, जैसे चुन्नी, बिच्छोने, और भी हर तरीके का सामान आपको असानी से उपलफ्त हो जाएगा, यहाँ पर कुछ शॉप ऐसी भी हैं, जहाँ पर प्लास्टिक के आइटम के सस्ते समान मिलते हैं, यहाँ पर एक डुपट्टा शॉप भी है, जहाँ से आप सफेद कलर की कोई भी डुपट्टा खरीद के, असानी से रंगवा भी सकते हैं, अपने पसंदीदा कलर, आपको यहाँ पर सूट के कपड़े भी मिल जाएंगे और फैब्रिक भी मिल जाएगा, और यहाँ पर पीको और इंटरलोग भी होती है, यहाँ पर बेकरी की भी काफी सारी शॉप है, जहाँ पर आपको कुछे, सैंडविच, और हाँ, यहाँ पर आपको पता है पैटीज भी बनती है आपको जो सूजी के कुल्चे दिखाई दे रहे थे ये थे 40 के 12 और पैटी थी 10 से 15 के बीच में और सेंडविच 10 से 15 के बीच में आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजेगा अगर आप नए हैं त तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजेगा और बैल आइगन जरूर प्रेस कीजेगा ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके तब तक के लिए बाइ बाइ टेक केर फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में